हाय एवरीवन, अगर आपके पास Groww app में डीमेट अकाउंट है और अगर आप Groww में fund add करना चाहते हैं तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए है, क्योंकि दोस्तों अगर आप Groww app में शेयर्स को बाई और सेल करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको फंड्स की रिक्वायरमेंट रहेगी, क्योंकि दोस्तों आप बिना फंड के शेयर्स को बाई और सेल नहीं कर पाएंगे। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों Groww app में fund add करने का कंप्लीट प्रोसेस देखेंगे, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। Groww app में fund add करने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको Groww app को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास Groww app नहीं है तो आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास Groww में डीमेट अकाउंट नहीं है तो इसके लिए दोस्तों ऑलरेडी मैंने चैनल पर वीडियो बना रखा है, उसको देखकर आप अपना Groww में डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और आपकी सुविधा के लिए दोस्तों मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी Groww app में डीमेट अकाउंट ओपन करने का लिंक दे रहा हूं, तो उसके माध्यम से आप डायरेक्टली अपना Groww में डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों Groww app को मैंने ओपन कर लिया है और सबसे पहले यहाँ पर Groww में fund add करने के लिए होम स्क्रीन पर ऑप्शन मिलेगा ऐड मनी का, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली ऐड मनी पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर मनी एंटर करने का ऑप्शन मिलेगा। तो इसमें दोस्तों मिनिमम हम सौ रुपये एंटर कर सकते हैं। सौ रुपये से ऊपर कितना भी फंड यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम हमें सौ रुपये यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों सौ रुपये से कम यहाँ पर ऐड नहीं कर सकते। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर सौ रुपये से कम आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर दस एंटर किया तो हमें यहाँ पर लिखा हुआ मिल रहा है कि amount should be greater than और इक्वल टू हंड्रेड, यानी हमें कम से कम हंड्रेड रुपये यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर सिंपली एक हज़ार रुपये एंटर कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर जैसे ही एक हज़ार एंटर किया तो वो यहाँ पर हट चुका है और नीचे यहाँ पर ऐड मनी का ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है। और इससे पहले दोस्तों यहाँ पर हमें बैंक का ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है, जो भी बैंक आपने ऐड कर रखा है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक ऐड कर रखा है। तो सिंपली दोस्तों इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने हमारे बैंक की भी डिटेल हमें देखने को मिल जाएगी। इसमें हमें अलग-अलग ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर आप बैंक से रिलेटेड अलग-अलग ऐप्स को यूज करते हैं तो यहाँ पर आप अलग-अलग ऐप्स के माध्यम से भी फंड को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर फोन पे को यूज करते हैं और उसमें अगर आपने इस बैंक को ऐड करके रखा है तो आप फोन पे के माध्यम से भी fund add कर सकते हैं। अदर यूपीआई ऐप के माध्यम से भी ऐड कर सकते हैं, जिसमें भी आपने अपना बैंक अकाउंट लिंक कर रखा है। लेकिन दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपका जो बैंक डीमेट अकाउंट में लिंक है वही आपके फोन पे, गूगल पे या अदर जो भी आप ऐप्स यूज करते हैं उनमें लिंक होना चाहिए, उसी बैंक के माध्यम से यहाँ पर fund add होगा। तो इस बात को दोस्तों आपको हमेशा ध्यान में रखना है और अलग-अलग टाइप के ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आप यूपीआई आईडी के माध्यम से fund add करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप न्यू यूपीआई आईडी पर क्लिक करेंगे और अपनी यहाँ पर यूपीआई आईडी एंटर कर देंगे। मैंने यहाँ पर ऑलरेडी यूपीआई आईडी एंटर करके रखी है क्योंकि दोस्तों मैंने पहले भी इसमें fund add किया है। तो सिंपली दोस्तों मैं यूपीआई आईडी पर क्लिक करूंगा, लेकिन पहले मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि न्यू यूपीआई आईडी आपको किस प्रकार एंटर करनी है। तो इसके लिए सिंपली हम न्यू यूपीआई आईडी पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर यूपीआई आईडी एंटर करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं one two three four five six at the rate Y B L. इस प्रकार दोस्तों आपको यहाँ पर इस बॉक्स में यूपीआई आईडी को एंटर कर देना। जैसे मैंने क्लिक किया तो हमारे सामने यहाँ पर कीबोर्ड ओपन हो चुका है, तो हमें यहाँ पर यूपीआई आईडी को एंटर कर देना है। लेकिन दोस्तों मैंने यहाँ पर यूपीआई आईडी ऐड करके रखी हुई है। तो इस प्रकार दोस्तों आप न्यू यूपीआई आईडी को यहाँ पर एंटर कर सकते हैं और सिंपली यहाँ पर ऐड पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके यूपीआई ऐप में नोटिफिकेशन जाएगा और उस नोटिफिकेशन के थ्रू आपको पेमेंट कर देना है। मैं यहाँ पर दोस्तों यूपीआई आईडी पर क्लिक करूंगा जो मैंने ऑलरेडी लिंक करके रखी हुई है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों फिर से हमें ऐड का ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपली दोस्तों हमें ऐड पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर दोस्तों यूपीआई ऐप में एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग पेमेंट हो रहा है और हमें यहाँ पर दोस्तों नोटिफिकेशन मिल चुका है। तो सिंपली दोस्तों हमें उस ऐप को ओपन करना है जिस ऐप में हमें नोटिफिकेशन मिला है, यानी जिस ऐप की हमने यहाँ पर यूपीआई आईडी एंटर करी है उस ऐप को यहाँ पर ओपन कर लेना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर यूपीआई ऐप को ओपन कर लिया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन भी मुझे इस ऐप में मिल चुका है। तो सिंपली दोस्तों हमें यहाँ पर इस नोटिफिकेशन को एक्सेप्ट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सेप्ट का ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है। तो सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर दोस्तों अपना यूपीआई पिन एंटर करना है। जैसे पिन एंटर करेंगे तो हमारा पेमेंट सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो पेमेंट है वो यहाँ पर सक्सेस हो चुका है। अब दोस्तों हमें वापस उस ऐप में चलना है, यानी Groww app में चलना है और वहां पर हमें देखना है कि पेमेंट सक्सेसफुल हुआ है या नहीं हुआ। तो सिंपली दोस्तों यहाँ से हम ओके करेंगे और वापस उस ऐप में चलेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अमाउंट हजार रुपये हमारे डीमेट अकाउंट में ऐड हो चुका है। यहाँ से सिंपली डन पर क्लिक कर देना है और इस फंड को दोस्तों हम प्रोफाइल सेक्शन में जाकर देख भी सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करता हूँ तो हमारे सामने दोस्तों यहाँ पर स्टॉक्स एफ एन ओ बैलेंस में हजार रुपये देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हजार रुपये का फंड हमारे डीमेट अकाउंट में ऐड हो चुका है। तो इस प्रकार दोस्तों आप डीमेट अकाउंट में फंड को ऐड कर सकते हैं और इस फंड के माध्यम से आप किसी भी कंपनी के शेयर्स को बाई और सेल कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं, इन्वेस्टिंग कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड में आप पैसा लगा सकते हैं। तो जो भी आपकी नीड है उसके हिसाब से आप इस फंड को यूटिलाइज कर सकते हैं। आगे आने वाले वीडियोज में दोस्तों हम किस प्रकार Groww app में वॉच लिस्ट बनाई जाती है, किस प्रकार शेयर्स को बाई और सेल किया जाता है, वो प्रोसेस भी देखेंगे। तो अगर आप आगे आने वाले वीडियोस को रेगुलरली देखना चाहते हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी जरूर प्रेस करिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, कीप लर्निंग।